हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल हेलो हूम फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम एक मनी प्लांट पॉट डियाइवाई करेंगे जिसमें मेरा ये मनी प्लांट लगा हुआ है पॉट में और बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है बट अब इसकी लंबी लंबी जो डाल है व यह एक चोड़ा सा पत्ला सा वायर लिया है दोनों ही वायर बहुत हीजली मुर जाते हैं और ये इस तरहा का एक टूल लिया है जिससे हं मुराइंगे वायर को ॹारी को अब हमें इसमें एक गोल सा शेप बनाना है मैं इसमें एक गोल शेप कर ग़ he हूँ तो इसके लिए सबसे पहले रेखिए मैंने जिसमें एक लकडी लगा रखी थी जिसके सहारी मैंने तरह से सबसे पहले इसका सीरा धूनेंगे, इस वायर का और सीरा धूनने के बाद हम cured के इसे नापके देखेंगे जितना भी हम आकार लेना चाहा रहे हैं, जिस साइज को लेना गंबली का किनारा है, वहां से 3-4 इंच मिट्टी के अंदर हमें इंशर्ट करना होगा, तो इससे साइड से भी और इससे रभी दोनु साइड से हमें ये नाप ले लेना है, और उसके बाद हम इसे नापने के बाद कट करेंगे, यह देखिए मैंने इस तरह से नाप लिया है और नापने के बाद इसी टूल की सहायता से मैं इसे कट कर रही हूँ प्लास बोलते हैं इसे आप कोई और भी टूल ले सकते हैं इस तरह से कट कर लिया है और कट करने के बाद उसी को हमें चेक कर लिया है कि हमारा जो साइज है वो ठीक बैठ रहा है या नहीं और यह एकदम परफेक्ट बैठ रहा है मेरे हिसाब से तो मैंने उसी कट को कट पीस को लिया है और उसी से नापते हुए उसके साथ साथ हम वायर को रखेंगे वायर को हम एक सिरे से रखेंगे जैसे यह मैंने रखा और इसे हम नापते हुए जाएंगे इसका जो दूसरा सिरा है कटा हुआ वहा तक यह रेखिए इस जगह तक और इससे हम यहां से काट लेंगे, अब यह दोनों ही wire एक बरावर के कटेंगे, तो इस तरह से हमने इसे काट लिया, ने हमारे पास अभी फिल हाल दो wire बन गई है, यानि कि हमारा जो shape है उसके लिए दो wire तयार है, और हम तीन बना लेंगे, Torah, इस तरह से मैंने 5 बना लिये है, औ और पांचो को अब हम इसके अंदर इंसर्ट करेंगे जिससे की हम जो डिजाइन चार हैं वो तयार हो जाएगा तो एक बॉल जैसे आकार बनेगा ये और बहुत ही खुबसूरत लगेगा आगे आप देखते रहिए इस तरह से मैंने इसे जैसे मैंने बताया कि 3 से 4 इंच कम से 3 से 4 इंच इसे मिट्टी के अंदर इंसर्ट कर देना है और ये देखिए मैंने पांचों वायर को इस तरह से लगा दिया है और डिजाइन कुछ इस तरह का आपको दिख रहा है अब जो पतला वाला वायर था उसे मैं इस तरह से बान्वे के लिए यूज कर रही हूं ये ज इस तरह का देख रहा है और मुझे ये डिजाइन बहुत अच्छा लग रहा है आप भी मुझे बताइएगा कि आपको ये डिजाइन कैसा लगा कमेंट जरू करिएगा फ्रेंद्स इसके बाद एक राउंड शेप और लेना है हमें और उस राउंड शेप को हमें इसके चारो साइड से राउंड करके लेना है ताकि जो हमने ये गोला आकार दिया है जो बॉल का आकार हमने दिया है वो बार-बार इधर से उधर ना गिरे तो ये गोला आकार देना बहुत ज़ और आपका जो मनी प्लांट है वो इसके उपर बढ़ेगा और बहुत ही अच्छा सा ये एक शेप लेते हुए बहुत सुन्दर आपके घर में एक डेकोरेशन पीस बन जाएगा तो इस तरह से इसके जो सिरे हैं उसे अच्छे से दबा दीजिए ताकि जब आप मनी प्लांट इसके उपर ग्रो करें और आप कभी भी यहां पर वर्क करें तो आपके हाथों में चोट वगरा ना लगे या कि कोई भी व्यक्ति आए तो उसे कोई चोट ना पहुंचे तो इस मैंने बांद दिया है और अब यह बिल्खुल भी इधर से अधर नहीं हो रहा है अभी पहले आपने देखा था कि यह हिल रहा था और अब देखिए यह एकदम स्थिर है एक जगह पर है अब हम जो मनी प्लांट है जो नीचे की तरफ लटक रहे थे उन सरी को ऊपर की तरफ उठा देंगे और यह बहुत सुंदर क्लाइमिंग डोरी बन जाएगी और बहुत ही प्यारा सा डिजाइन भी बन जाएगा तो यह देखिए अब यह कितना खूबसूरत लग रहा है पहले इसके ब्रांचिस नीचे लटक रहे थे और आब यह उपर की साइड जा रहे हैं त का व्यू है फ्रेंट्स अगर मेरा यह वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो मेरी यह कोशिश अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए विज बैल नोटिफिकेशन ताकि मेरी वीडियो आप त चाहिएगा कि वीडियो कैसा लगा और मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक्यू फ्रेंड्स